Hello friends, welcome back to True Repair. मैं मौसम आपका repairing गाइड हाजिर हूँ एक और नए वीडियो के साथ। So without wasting the time let's start the operation. So friends, यहाँ पे आप मेरे हाथ में देख सकते हो techno का in2. तो यहाँ पे आप techno का लोगो देख सकते हो फिंगरप्रिंट के नीचे। तो एक्चुअली में दोस्तों इसका क्या हुआ है, इसका जो टच स्क्रीन है ये पूरी तरीके से टूट चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो। पर अभी भी ये थोड़ा सा काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका जो डिस्प्ले है ये अभी तक अच्छा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, खाली इसका टच स्क्रीन जो है इसको चेंज करके आपको दिखाएंगे। तो किस तरह से करना है दोस्तों, आप पूरा वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो हमारे हाथ में है जो नया वाला टच जो कि हम चेंज करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको साइड में, और उसके बाद हम क्या करेंगे, मोबाइल को ओपन कर लेंगे। तो मोबाइल को ओपन करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम इसका जो सिम ट्रे है उसको ओपन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम इसका बैक साइड को ओपन कर लेंगे। इसके लिए हमारे पास है जो स्टील ओपनर, उसकी मदद से हम इसको आराम से निकाल देंगे बैक को। तो यहाँ पे दोस्तों इसका बैक खुलते समय एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसका जो फिंगरप्रिंट है वो नीचे है, बैक के नीचे। तो एकदम आराम से धीरे से इसको ओपन कीजिएगा ताकि फिंगरप्रिंट ख़राब ना हो जाए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इसका बैक ओपन हो चुका है, तो आप देख सकते हो इसका अंदर का सेटअप। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो फोल्डर के कनेक्टर और बैटरी के कनेक्टर के उसको रिमूव करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें उसका ऊपर का कवर है उसको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो फटाफट से इसको निकाल लेते हैं। तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा दोस्तों किस तरह से मैं कर रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा इसको। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो फिंगरप्रिंट सेंसर है उसके कनेक्टर को रिमूव कर लेंगे, उसको भी आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। और जो यहाँ पे बैटरी कनेक्टर है उसको भी रिमूव कर लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, बैटरी को रिमूव कर लेंगे, क्योंकि बैटरी के नीचे से जो फोल्डर का पत्ता है वो निकलता है। तो बैटरी को रिमूव करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो उसका स्टिकर है दो दिया है दो साइड में, उसको खींचना है। अगर इसको खींचने से ये निकलता है तो अच्छा है, नहीं तो आप स्टील ओपनर की मदद ले सकते हो। कुछ इस तरह से एकदम आराम से इसको निकालना है। तो कुछ इस तरह से आप इसको निकालना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो ये फोल्डर का पत्ता है उसको आराम से निकाल लेंगे, एकदम धीरे से इसको खींच के निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे फोल्डर के पत्ते को निकालने के बाद हम क्या करेंगे, जो फोल्डर है जो डिस्टैच है उसके ऊपर हम एक सेलो टेप लगा देंगे, क्योंकि इसका जो टच है वो ज़्यादा ही टूट गया है, इसका कांच का जो छोटा छोटा टुकड़ा है वो निकल के आ रहा है। तो सेलो टेप लगाने से क्या होगा, ये आपस में जुड़ेगा और हम आराम से इसको सेपरेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा टूटा हुआ है तो आप सेलो टेप लगा लीजिएगा, तो इससे आपको थोड़ा सा मदद होगी, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको हीट मशीन में रख देंगे, सेपरेटर मशीन में, ताकि ये थोड़ा सा हीट हो जाए और जो फोल्डर का गम है थोड़ा सा छोड़ देगा, तो हम इसको आराम से निकाल पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये हो चुका है गर्म थोड़ा सा। तो अभी हम क्या करेंगे, स्टील ओपनर की मदद से जहाँ से ज़्यादा टूटा नहीं है वहाँ से स्टील ओपनर को थोड़ा सा इन करेंगे। ध्यान रखिएगा डिस्प्ले में नहीं लगना चाहिए स्टील ओपनर, खाली टच को थोड़ा सा उठाइए। और उसके बाद ये जो प्लास्टिक का टुकड़ा है आप देख सकते हो, ये आपको six D eleven D temper का जो पैकेट होता है उसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एकदम फ्लेक्सिबल और पतला होता है, और इसको इस तरह से इन कीजिएगा और इन करके इसके राउंड घुमा के फोल्डर को आप आराम से निकाल पाओगे, ठीक है।
तो ध्यान से दो, दोस्तों वीडियो को देखिएगा मैं किस तरह से इसको ओपन करता हूँ, तो आपको एकदम आसान ही होगी और आप खुद से ये कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे फोल्डर हो चुका है रिमूव, बट हम एक चीज़ भूल गए। यहाँ पे जो फोल्डर है इसके नीचे से एक और कनेक्शन जाता है जो कि सब पीसीबी में पावर सप्लाई का काम करता है, जो कि आप जिसकी मदद से आप जो स्पीकर माइक वगैरह का फंक्शन काम करता है, ठीक है। तो वो चीज़ रिमूव करना ज़रूरी है, तो हम फटाफट से इसको रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम फोल्डर को निकाल लेंगे। तो दोस्तों इसको रिमूव करते करते आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और इस वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और मेरे चैनल में इस तरह का बहुत सारा नॉलेजेबल वीडियो है जो कि आपको बहुत काम आएगा, तो प्लीज़ जाके आप विजिट कीजिएगा मेरे चैनल को, और अच्छा लगे तो उसको लाइक भी कर देना। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो कनेक्शन है इसी से जो सब पीसी में मेन सप्लाई आता है, जहाँ से माइक जो रिंगर साउंड आता है और जो नेटवर्क वगैरह और चार्जिंग का कनेक्शन होता है, ठीक है। तो ये दूसरी कंपनी में क्या होता है, दूसरे जो मोबाइल होता है उसमें डायरेक्टली एक पत्ता दिया होता है डेडिकेटेड, जो डायरेक्ट मदरबोर्ड से यहाँ पे सब पीसीबी में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, जो डिस्प्ले है उसमें डायरेक्टली दिया हुआ है। तो फोल्डर को निकालने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो फोल्डर का पत्ता है यहाँ पे आप देख सकते हो जो टच का कनेक्शन दिया हुआ है जो सोल्डरिंग होता है, तो उसको हम आयरन की मदद से सोल्डरिंग को खोल लेंगे, उसको अलग कर लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम इसको सेपरेट कर देंगे। तो दोस्तों टच के कनेक्टर को रिमूव करने के बाद हम क्या करेंगे, जो टच है उसके ऊपर में ईयरपीस का ऊपर का एक कवर होता है, छोटा सा टीन का टुकड़ा यहाँ पे, तो उसको हम रिमूव कर लेंगे क्योंकि ये आपको अलग से नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसको नहीं लगाओगे तो क्या होगा, जो उसके ईयरपीस के अंदर से धूल मिट्टी घुस जाएगा और कैमरा पूरा ढक देगा, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, सेपरेटर जो मशीन है उसको ऊपर उठा लेंगे ताकि हम आपको दिखा सके किस तरह से इसको सेपरेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये 115 डिग्री तक गर्म हो चुका है, हालांकि 15 से 105 से 110 तक ये सफिशिएंट है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो मेरे हाथ में ये जो आयरन वायर है इसकी मदद से हम इसको सेपरेट करेंगे फोल्डर को, ठीक है। तो किस तरह से करना है आप दो, दोस्तों देखिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, फोल्डर को इस तरह से रख देंगे और वैक्यूम को ऑन कर देंगे ताकि ये हिले ना, ठीक है।
ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम आयरन वायर की मदद से इसको काट लेंगे। तो एकदम ऊपर की ओर आपको आयरन वायर को रखना है और आपका जो प्रेशर है हाथ का आयरन वायर का वो नीचे की ओर रहना चाहिए, ना कि ऊपर की ओर, ठीक है। तो थोड़ा सा गर्म होने के बाद हम इसको सेपरेट करना शुरू कर देंगे। और दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, जो ये जो सेपरेटर मशीन है ये नीचे अच्छी तरह से बैठना चाहिए, ज़्यादा हिलना नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वीडियो कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो नीचे का सरफेस है थोड़ा सा स्लीपी है, ये थोड़ा सा हिल रहा है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये मशीन हिलना नहीं चाहिए सेपरेट करने के टाइम में, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये आराम से सेपरेट होके आ चुका है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से ये सेपरेट हो गया है, ठीक है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, सेपरेटर मशीन को नीचे रख देंगे और ये जो डिस्प्ले है इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। जो आपके पास अगर नॉर्मल क्लीनर है तो है, नहीं तो आप फल्कन का स्प्रे यूज़ कर सकते हो, उससे अच्छी तरह से ये साफ़ हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले को अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद हम क्या करेंगे, जो नया वाला टच है जो कि हम लगाने वाले हैं उसको स्टिकरिंग कर लेंगे, ठीक है। तो किस तरह से करना है दोस्तों पूरा वीडियो को देखिएगा अच्छी तरह से, क्योंकि यही है वीडियो का मेन पार्ट, तो इसको ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो सबसे पहले तो हम दोस्तों टच का सारे स्टिकर को निकाल लेंगे, जितने भी स्टिकर पेपर लगा हुआ है उसको निकाल लेंगे। तो स्टिकर को निकालने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, हमारे पास एक टेप है, ये वाला जो डबल टेप है, इसकी मदद से हम क्या करेंगे, जो टच है उसके चारों ओर हम इसका जो फ्रेम है, साइड का फ्रेम, वहाँ पे चारों ओर एक एक टेप लगा देंगे इस तरह से। तो एकदम ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यह भी मेन पार्ट है इस वीडियो का, ठीक है। कुछ इस तरह से आपको इसको लगाना है, ठीक है। इस तरह से चारों ओर आप लगा दीजिए, खाली ऊपर को छोड़ के, ऊपर की ओर आपको नहीं लगाना है, ठीक है। तो नीचे साइड में और नीचे लगाना है और ऊपर की ओर आपको दूसरा वाला टेप लगाना है, एकदम पतला वाला। मैं दिखाऊंगा आगे वीडियो में आपको किस तरह से लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे टेप लगाने के बाद दोस्तों ये जो टेप है आप देख सकते हो, ये एकदम पतला वाला टेप है, तो इसको हम लगा देंगे ऊपर की ओर, ठीक है। तो इसको करीब करीब आपको तीन रेप लगाना है, इस तरह से तीन बार लगाना है, ठीक है, तीन लेयर लगाना है। उसके बाद इसके स्टिकरिंग को उठा दीजिए, जो जितने भी स्टिकरिंग है उसके भी उठा दीजिए और पहले जो हम लगाया था उसको भी सारे स्टिकर को उठा दीजिए, ठीक है। तो ये डबल टेप है दोनों और इसका गम रहता है, तो ये टच को और डिस्प्ले को आपस में जोड़ देगा, ठीक है। तो एकदम ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से सारे टेप को निकालने के बाद हम क्या करेंगे, जो डिस्प्ले है उसको अच्छी तरह से एक बार फिर से साफ़ कर लेंगे ताकि इसमें कोई धूल मिट्टी रह ना जाए, ठीक है। तो एकदम अच्छी तरह से इसको साफ़ कर लीजिएगा, ठीक है। उसको साफ़ करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, टच को एक हाथ में ले लेंगे और डिस्प्ले को क्या करेंगे, एकदम ऊपर की ओर से इसको एकदम धीरे से ऊपर की ओर से इसको इस तरह से बिठा देना है और नीचे की ओर छोड़ देना है धीरे धीरे से, ठीक है। अगर आपको दिक्कत है इस तरह को, इस तरह से इसको अच्छी तरह से बिठाने में, तो क्या कीजिएगा, जो डिस्प्ले है उसको फ्रेम में बिठा दीजिएगा पहले, उसके बाद टच को ऊपर से डाल दीजिएगा, जिस तरह से ओ पेपर लगता है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप बिना ओ के फोल्डर बना सकते हो, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे स्टिकरिंग उठाने के बाद देखिए एकदम क्लीन है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप बिना ओ के कम खर्चे में आप लगा सकते हो। अगर आपके पास ओ मशीन है तो आप ज़रूर ओ पेपर से लगाइए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अगर आपके पास ओ मशीन नहीं है, आप कम खर्चे में इसको लगाना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से आप इसको लगा सकते हो। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो डिस्प्ले का पत्ता है उसमें हम स्टिकरिंग कर लेंगे और उसको पत्ते को अच्छी तरह से डिस्प्ले में चिपका देंगे, ठीक है। और नीचे ग्राउंड भी लगा देंगे ताकि ये बाद में शॉर्ट ना हो जाए, ठीक है। और जो टच का पत्ता है वो सोल्डरिंग होता है, तो उसको अच्छी तरह से सोल्डरिंग करके लगा देंगे। और सोल्डरिंग के ऊपर हम एक सेफ्टी के लिए जो ग्राउंड टेप है वो येलो कलर का, मैं दिखाऊंगा आगे आपको। तो एकदम ध्यान से इस वीडियो को दोस्तों देखिएगा ताकि आपको समझने में आसानी हो और आप आराम से इसको कर पाए, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको इसको लगाना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें इस तरह से टेप लगा देंगे ताकि ये शॉर्ट ना हो जाए, ठीक है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो ईयर पीस के ऊपर का जो एक छोटा सा टीन का टुकड़ा हमने रखा हुआ था उसको हम लगा देंगे अच्छी तरह से, थोड़ा सा गम लगे। तो इसको लगाना ज़रूरी है दोस्तों, नहीं तो क्या होगा, जो धूल मिट्टी है वो अंदर घुस जाएगा और कैमरा पूरा धुंधला हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो फ्रेम है उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे ताकि इसमें कोई गम या कांच का टुकड़ा रह ना जाए, ठीक है। उसके बाद उसको हम गोमिंग कर लेंगे, एकदम हल्का करके पतला करके गम गम लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों गम लगाने के बाद हम क्या करेंगे, उसको थोड़ी देर के लिए सोख लेके रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा सूख जाए, ठीक है। और इसको सूखने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, फिटिंग कर देंगे अच्छी तरह से। तो फिटिंग करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जो फोल्डर का बड़ा पत्ता है उसको आपको इन करना है। उसके बाद जो छोटा वाला पत्ता है उसको भी इन कर देना है। तो ध्यान से इसको इन कीजिएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको इसके ऊपर की ओर पहले बिठाना है, उसके बाद नीचे की ओर आपको इसको छोड़ देना है, ठीक है। तो एकदम आराम से हल्के हाथों से इसको प्रेस करके इसको बिठा दीजिए इस तरह से, ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो ये जो फोल्डर का पत्ता है इसके नीचे हम स्टिकरिंग लगा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से अपनी जगह पे बैठ जाए और नीचे का कनेक्शन भी लगा देंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले के पत्ते को लगाने के बाद हम क्या करेंगे, बैटरी के नीचे भी एक एक टेप लगा देंगे इस तरह से, क्योंकि बैटरी निकालने के बाद इसका गम थोड़ा कम हो गया है तो इसको लगाने से ये अच्छी तरह से बैठ जाएगा। कभी भी बैटरी के नीचे आप जो गम है वो मत लगाइएगा, ये डबल टेप आप लगा सकते हो। इसके बाद दोस्तों हम बैटरी को उसके जगह पे अच्छी तरह से बिठा देंगे, ठीक है। और उसके बाद जो नीचे का जो पोर्शन है, जो स्पीकर ग्रिल है, उसको भी हम बिठा देंगे और सारे स्क्रू को लगा देंगे, ठीक है। और ऊपर का जो पोर्शन है जहाँ पे फोल्डर का कनेक्टर लगता है और जो बैटरी का कनेक्टर लगता है, वहाँ पे भी हम जो उसका ऊपर का कवर है उसको भी स्क्रू की मदद से लगा देंगे और फिंगरप्रिंट सेंसर को अपनी जगह पे अच्छी तरह से बिठा देंगे, ठीक है। फिंगरप्रिंट सेंसर को बिठाने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, बैक कवर को साफ़ करके उसको अच्छी तरह से बिठा देंगे। तो उसको बिठाने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको ऊपर की ओर से इसको बिठाना है, उसके बाद राउंड राउंड घुमा के इसको अच्छी तरह से प्रेस करते हुए इसको बिठा देना है। तो ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम गडर से ना जो रबर होता है उसकी मदद से इसको अच्छी तरह से बांध लेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये अच्छी तरह से अपनी जगह पे बैठ जाएगा और बाद में आप इसको करीब करीब पाँच से दस मिनट रख लीजिए, उसके बाद इसको खोल लीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद देखना कितना बढ़िया सा फिटिंग आता है, ठीक है। तो इसको लगाने के बाद क्या करेंगे दोस्तों, एक बार फिर से हम आपको चेक करके दिखा देंगे कि ये इसका टच जो है कितनी अच्छी तरह से काम कर रहा है और इसका डिस्प्ले का कंडीशन क्या है, ठीक है। और इसको लगाने के बाद किस तरह से ये दिख रहा है तो आपको हम दिखा देंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये ऑन हो रहा है। तो दोस्तों ये ऑन हो चुका है, तो फटाफट से एक बार आपको चेक करके दिखा रहे हैं। तो देखिए कितना बढ़िया सा ये काम कर रहा है टच, कोई दिक्कत नहीं है और डिस्प्ले में भी कोई स्पॉट वगैरह नहीं है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप कम खर्चे में खाली टच को ख़रीद के आप इस तरह से फोल्डर बना के इसको लगा सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, वंदे मातरम।